मेरे फिल्म आपको पेशल सेक्युर्टी मिनी है आप बहुत जाहे हैं तो आप इपकी तो इस विजेक्शन आप टारे ने तो आपकी पीसमें पैसे ने तो आपकी तो आपकी तो इस तो इस सब्सक्राइब एड रहा है कि अब पेज़ कर रहे हैं यह सब्सक्राइब देखे धन्यवाद आप लोगों का जितने भी मीडिया भाई हैं हमारे यहां पे और फिल्म दी डेरी आफ वेस्ट बंगाल तीस अगस्त को रिलीज हो रही है और जाहर सी बात है कि अब दो पाश साथ दिन बचे हैं रिलीजिंग के लिए और जैसे कि आप ने कहा कोई डर या खाफ मेरे में नहीं है हाँ फिल्म को लेकर जो बातें अभी तक पेडिया के मादियं से आ रही हैं तो इस बात को हम बताना चाहते हैं कि हमने इस फिल्म को बहुत साफ सुतरा बनाया है किसी तरह का कोई political agenda नहीं है किसी तरह का कोई मजभी agenda नहीं है किसी मजभ के खिलाफ नहीं है हमने इंसानियत के पक्ष में इस फिल्म को बनाया है एक true story है इस फिल्म की और जाहर सी बात है कि जिस वक्त कोई सची घटना या सची कहानी एक्सपोज होती है तो उस पर बवाल मचता ही है ये कोई नई बात नहीं है और जैसे अभी पशिम मंगाल में एक डॉक्टर के साथ घटना घटी तो पूरे मीडिया ने देखा तो हम भी इस फिल्म के माधियन से बहुत सैसे परदे उठाने जा रहे हैं जो के बहुत छुपेवे हैं उन कहानियों को एक्सपोस करने जा रहे हैं जो कबर में दफना दी गई थी और जिनकी आवास को खामोश कर दिया गया था हमारी फिल्म क्योंकि एक मजबूर बेसहरा उस पिडित लड़की की है जिसके आखों के सामने उसके पूरे परिवार का कतल हो गया उसकी बहन के साथ में गैंगरेप हो गया और वो नयाए मांगने के लिए हिंदुस्तान आई जहर सी बात है बंगला देश से आई ये तो पशिम बंगाल में ही आई और पशिम बंगाल के हालात बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे के इस वक्त मौझूदा दौर में बंगला देश के हैं और क्योंकि वहाँ पर टीम सी की हकूमत है ममता बेनर्जी वहाँ की मुखमंतरी है और सबसे जादा हमाई फिल्म का जो अपोस हो रहा है वो ममता बेनर्जी और टीमसी के जो गुंडे हैं जो उनके नेता हैं उनके माध्यम से हो रहा है क्योंकि पशिम बंगाल में जो हो रहा है उससे कहीं न कहीं जुडाओ जो है वो ममता बेनर्जी और टीमसी की हुकूमत का है हमने टारगेट नहीं किया है उनको लेकिन जब आप पश्चिम बंगाल की बात करेंगे तो आपको एक जहर सी बात है कि वहां की मौझूदा हुकूमत की जो कठा चिटा है वो भी सामने आएगा जब हम किसी बलतकार की बात करेंगे तो टी-म-सी का नाम सामने आएगा जब जहां शेक का भी किरदार हमारी फिल्म में है क्योंकि उसको हमने पहले ही सर्च कर लिया था और वो तो हमाई फिल्म की शूटिंग के बाद वो पकड़ा गया है और उसका मामला एक्सपोज हुआ है तो यह वो सारी चीजे हैं जो पश्चिम बंगाल से जुड़ी हैं लेकि यह फिल्म जरूर पश्चिम बंगाल की कहानी है लेकिन यह जुड़ी पूरे देश से है पूरे भारत से है क्योंकि भारत को पश्चिम बंगाल में हो रही एक्टिविटीज से किस तरह की शर्मिंदगी पूरे विश्व में उठानी पड़ लई या पशिम बंगाल के माध्यम से जो एक्टिविटीज हो रहे हैं आतंकी एक्टिविटीज हो रहे हैं रोहिंग्याज एक्टिविटीज हो रहे हैं उससे पूरे हमारे देश को किस तरह का खतरा बना हुआ है ये सारी चीजे हमारे देश से जुड़ी भी हैं भारत से कि किसी तवाइफ के घंगरों की आवाज नहीं है हमारी फिल्म एक बेसाहरा एक ऐसी पीडित मजबूर लड़की की आवाज है जिसको हम पूरी दुनिया में एक्सपोस करना चाहते हैं दिखाना चाहते हैं हमारी फिल्म वो आवाज है कि जब तसलीमा नसीम ने अपनी के को लिखा तो उनको बंगला देश छोड़ का भागना पड़ा तो वो ही वाकिये से हमारी फिल्म शुरू होती है और उसके बाद फिर वो पशिम बंगाल आती है पशिम बंगाल में किस तरह से रोहिंग्यास को फर्जी आईडी बना कर उनको पूरे देश में शिफ्ट कि जा रहा है किस तरह से वहां की आबादी रोहिंग्यास जो घुस पैटी हैं देखे इस बात को भी हम साफ कर दें कि हम मुसल्मानों के खिलाफ नहीं हैं मुसल्मान जो भारती मुसल्मान हैं हम खिलाफ हैं आतंकी मानसिक्ता के जो विदेश से आएं हैं और पशिम बंगाल म सम्विधान की वो एहतराम करते हैं वो विदेश से आए हैं उनका एक मकसद है कि भारत में आशान्ती पहलाना उनका एक मकसद है कि भारत का जो एक अच्छी गंगा जम्नी तहजीब है हिंदू और मुसल्मानों के बीच में उसमें दरार डाला और जब वोः वहाँ पर बड़ी बड़ी आबादियां बसाकर रह रहे तो जहर सी बात है कि वहाँ का जो हिंदू है उनके करोबार सुरकषित नहीं है भारती मुसल्मानों के साथ में तो ठीक है वो सुरकषित है लेकिन जहां पर इस तरह की जहनियत के लोग आ जाते हैं जिनका मकसदी सिर्फ आतंक है जिनका मकसदी सिर्फ लड़कियों के साथ में वो भी हिंदू लड़कियों के साथ में बलतकार है जिनका मकसद सिर्फ हिंदू का गतल आम है और वो आबादी बसाकर जब वहां पर और वो वहां से भाग रहे हैं आपके मीडिया के माद्यम से भी ये कई बार एक्सपोज हो चुका है कि पशिम बंगाल के हिंदू बंगाल चोड़कर भाग रहे हैं तो जाहर सी बात है कि जिस वक्त कश्मीर में ऐसा हुआ तब भी दुनिया ने देखा कि एक आएक ही वहां के बदल गया है बहुत बड़ा कतलयाम के चौकी में हिंदू का हो गया तो उस वक्त जिस वक्त कौकी में ऐसे हाला थे वही हालाथ अब रिपीट पशिम बंगाल में हो रहे हैं और پشم بنگال کی حکومت सिर्फ اپنے ووٹوں इन की ووٹوں की राज नीथ हो सकती है जाहरती बात है कि cities सरकार पर काबिज रहना है एक होचोमत को तो उसको किसी ना किसी तरह का भे दूसरे وटरों में लाना पड़ता है या अपने وटरों को सहलीतें देनी पड़ती है अगर वो आतंकी गत्विद्या कर रहे हैं तो उनका सपोर्ट करना पड़ता है अगर वो रेप कर रहे हैं तो उनको प्रोटेक्ट करना पड़ता है यह ममता बनर जी की मजबूरी है तो हमारे फिल्म यह सारी चीजों को एक्सपोस करने जा रही है और हमको कई बार रोकने की भी कोशिश की गई, हमारे उपर एफ़ायार हुई जब हमने फिल्म को एनाउस किया तो हमारे उपर पशिम बंगाल में एफ़ायार हुई, फिर जैसे ही हमने रिलीस की डेट डिकलियर की तो हमको नोटिस देकर अठारा तारीक को वहां बुलाया गया, हमने अपने वकील को भेजा क्योंकि हम इतने बड़े बेवकूफ नहीं हैं कि हम वो दाना डालें हम एक सीधी साधी चुड़िया की तरह वहां आके दाना चुगने लगें, उनके जाल में हस जाएं उनका मकस्द यही था कि वो हमको वहां बुलाएं और बुलाकर हमको अरेस्ट करें, अरेस्ट करके हमको जेल बेजें और वहां हमारी हत्या टेम सी के लोगों के माद्यां से करवा दें क्योंकि हमारी हत्या के बहुत से ऐसे फत्वे हैं जो कट्टर पंती दे चुके हैं देखे एक रोहिंग्यास का गाना हमने शूट किया है जो रोहिंग्यास का कल्चर है जिस तरह का हम को देखने को मिला क्योंकि वो गाना बजाने वाले जो उनके अपने जो जिससे वो गाना बजाते हैं ढोलक है या और चीजें हुई उस पे वो इस तरह के नाम लिखते हैं तो उसमें महबत का नाम अगर लिखा हुआ है हम ये समझते हैं इसमें कोई आपती की बात नहीं है आपने ये सवाल उस वक्त क्यों नहीं किया जिस वक्त पीके बनी थी और उसमें एक ट्वाइलेट में शंकर भगवान का एक मजाख बनाया गया था ये सवाल आपको आमिर खान से करना चाहिए था ना पूरे उसमें आपने महादे शंकर भगवान को आपने ट्वाइलेट में बन किया उसके साथ उनके साथ में मजाख किया उनके साथ हाथा पाई की तो जहर सी बात है वो एक नाटक का किरदार था लेकिन आप उस वक्त वो नाटक वो किसके भेस में थे शंकर भगवान के ही वेस में थे न तो क्यों नहीं आपती हुई आप लोगो आज धोलक पे महम्मद का नाम लिग गया तो इस तरह की आपती है जो हमने दिखाया है बिल्कुल सही दिखाया है और ये नाव अब जो जिस तरह का प्रेशर्स हमाँ उपर बनाया जा रहा है हम कोई भी सीन क्योंकि सेंसर्स ते सब पास हो चुका है हम किसी तरह का कोई सीन किसी के दबाव में आकर फिल्म से काटने वाले नहीं है ये तो बात हो में अलग लेकिन को तरह कानी अलक मोड ले ले ये पुड़ा आपसा डार्यक्त कर गाया हो जाता है पब्लिसिटी स्टेंड इसको इसलिए नहीं समझना चाहिए क्योंकि अगर वह गायब होए थे और पिक्चर के रिलीज हो जाने के बाद और वो जब हमाई फिल्म उतर जाती उसके बाद परकट होते तो ये समझते कि ये पबलिक सिटी इस्टेंट था क्योंकि वो जब से ये फिल्म बनी है उनके उपर भी एफ आई आर थी वहाँ बंगाल की पुलिस उनको मुस्तकिल फून करकर के परेशान कर रही थी वो बहुत जादा उनका परिवार और सनोज मिश्रा खुद बहुत जादा टेंशन में थे और वो हमसे खुड टिकिट करवा कर पशिम बंगाल गए थे कुलकता गए थे कि वो वहाँ पर जाके अपना बयान नोट कराएंगे लेकिन वहाँ क्या हालात हुए क्यों वहाँ से भागाए उनका उस वक्त की पोजीशन क्या है क्योंकि उनकी तस्वीर हमने भी देखी है वो बहुत बिमार से दिखाई दे रहे हैं तो क्या दबाओ बना ये जब वो मिलेंगे तब इस पर बात होगी लेकिन ये पब्ली सिटी इस्टेंड नहीं है अगर पब्ली सिटी इस्टेंड होता तो सनोज मेशा आज नहीं मिलते फिल्म उतरने के बाद मिलते है जो मीडिया के माद soup recognizing से पता चला क्योंकि अभी मेरे नहीं से बात हुई नहीं है मीडिया के माद Johann से पता चला कि उनके परिवार के लोगों ने बताया कि वो बहुत टेंशन में है और उनकी इस वस्फ जो उनका हालात हैं हम यूँ कहें कि वो एक तरह से mental torture हो रहे हैं अगर उनी ने अपने phone बन किये या अब ये तो जब वो मिलेंगे तब उनसे बात होगी कैसा किन हालात में हुआ और जब आदमी देखे बहुत टेंशन में होता है तो वो किसी से बाचीत बाचीत भी नहीं करना चाता हो सकता है उनी ने सबसे दूरी बनाई हो इस पर अभी हम कोई जवाब पूरी तरह से नहीं दे सकते जब से मुलाकात नहीं हो जाए देखे जिस वक्त ये सूचना आई कि उनके मॉबाइल कई दिनों से बन चलने हैं तो हमने वहाँ पर उनके लिए एक वकील को भेजा ठाने पर पता करवाया और वहाँ पर एप्लिकेशन भी ठाने पर डलवाई कि वहाँ आए थे उनकी लोकेशन भी वहाँ की है लेकिन कहां गए ये नहीं पता उनका मॉबाइल बंद है तो अब देखे वही चीज़ है कि जब तक के सामने कोई बात होए ना अभी तक तो वह बंबे आए नहीं आएंगे तो उनसे बाचीत करेंगे तब वह अपना स्टेटमेंट जो इस हालात में होंगे अपना स्टेटमेंट दे पाएं तो वह देंगे अभी जो है ऐसा होगे कि सब को देखना ही पड़े गाए तो आप लोग सच्चा ही सुनना नहीं चाहते ना अभी जो है इसके बादेश का भी हुआ है इसके बाद में कॉलवर्टा का भी हुआ है तो वो बिशावा बारूत तो हमने खुद देखा था और वहां की कहानी जह हम शूट कर रहे थे हमको दिखाई दे रहे थे कि महां क्या हालात है लेकिन वहां पर एक ऐसी घटना हुई और उसके बाद वहां पर आग लग गई महां की प्राइम मैश्टर को भागना पड़ा बंगलादेश से तो जहर सी बात है कि जो हुआ वो तकलीव दे ऐे जो हुआ क्यدم के घर जले हैं हिन्दों के मंदी तोड़े गएं हिन्दों के लड़कियों के साथ में बलतकार हुएं यही सब हमने फिल्म में भी दिखाया जिस वक्त टीवी पे ये चीज़े हम देख रहे थे तो हमें लगता था कि हमारे फिल्म का ही कोई शौट चला तो वो हाला तो हम देखी चुके थे एक्सपोस तो अब हुआ है हमाई फिल्म बनने के बाद हाँ ये बात जरूर है कि रिली चाहेंगे जिस तरह की करने हैं देखिए प्रदान मंत्री जी इस बात से पूरी तरह आउगत है और जब सदन चलते हैं पारलियमेंट चलता है तो उसमें रोहिंग्यास के उपर तमाम बातें डिसकेशन्स भी होते हैं जो हमारी जाज एजनसीर हैं उनकी रिपोर्ट्स भी हैं वो उस पर कारवाई कर रहे हैं तो फिल्म के माध्यम से ही हम सारी चीज़े दिखाने की कोशिश कर रहे हैं पूरी दुनिया को ऐलर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये रोहिंग्या हमारे देश के लिए कितना बड़ा खत्रा हैं किसी वाध भी अगर जिहादी कोई और पूरे देश में ऐसी घटनाएं होंगी जो आज पश्रिम बंगाल में हो रही है। तो देश को भी अलर्ट होना चाहिए। पब्लिक को भी अलर्ट होना चाहिए। और हुकूमते तो इलर्ट हैं वो कारवाई कर रही है। हाँ, ममताब अनड़ जी जरूर इस वक्त बेहो उनको नहीं मालूम कि उनके पर्देश में क्या हो रहा है जायर सी बात है उनका सपोर्ट नहीं होता तो पच्छिम बंगाल की ऐसी हालात क्यों होते है तो इसमें कहा तक ही अजाज़ है आप वही चीज तो दिखा पाते हैं कि जो चीज जहां तक आपका कैमरा पहुशता है ज तक आपकी आवाज पहुशती है आप तो वहां अगर आप पच्छिम बंगाल की उन इंटियर आबादियों में चले जाएं उन गाओं कज़ों में चले जाएं तो ऐसी घटनाय रोज की हैं टीमसी के लोग वहां रोज बलतकार करते हैं हिंदू लड़कियों के साथ में रो उसके खिलाब जब बहुत जादा हो गया आवाज उटी तब एक्सपोज हुआ लेकिन वो कितना लड़कियों के साथ में महाँ पर हिंदू लड़कियों के जिनके साथ में आपने पूरी स्टोरी देखी कितना हो चुका था क्या यह फूरन हुआ था सालों से चल रहा था जिस वक्त फिल्म हमाई सेंसर हो गई है उस वक्त हमको दार अलूम किराची से एक फत्वा आया था जिसमें हमाय सर काटने का एनाम तो बहुत पहले से है एक और उसमें बढ़ गया था तो सर काटने का एक फत्वा दिया गया था और कहा गया था यही धोलक वाली बात उसमें भी लिखी गई थी कि आपने महम्मद की तोहीन की है धोलक के उपर इस तरह का नाम लिखा है तो हमने उसकी सूचना गौर्मिंट को दे दी थी तो यह तमाम इस तरह के दैशत पहलाने की बाते या फत्वे यह सब देते रहते हैं और हम यह समझते हैं कि आम मुसल्मानों को इस तरह की अफ़ाओं पर गोर नहीं देना करना चाहिए इससे अलग रहना चाहिए मेरा नाम देव फौसदार है और इस फिल्म में मैं विशाल का चरित्र कर रहा हूँ और ये विशाल एक ऐसा यूवा है जो बंगाल के यूवा को रिप्रेजेंट करता है वो यूथ जो कुछ करना चाहता है जीवन में नौकरी पारना चाहता है लेकिन वहांके मौजुदा हालात के वज़े से वो रोजगार नहीं पापाता है क्योंकि सारी नौकरियां सारी बिजनेस सारी कंपनियां शिप्ट हो चुकी है अलग-अलग तो ऐसा यूवा का चरित्र मैं कर रहा हूँ सेंसर बोर्ड ने तो पहले उसको हमारी फिल्म को खारिच कर दिया सार्टिफिकेट देने से इंकार कर दिया फिर हम रिव्यू कमेटी में गए रिव्यू कमेटी ने उसको देखा हमसे साक्ष पांगे जो हमने घटनाय दिखाई हैं वो सारे साक्ष उनको दिये तो उनकी मजबूरी थी कि हमाई फिल्म को पास करे क्योंकि हम जो भी दिखा रहे हैं वो असलियत दिखा रहे तो वो रोक नहीं सकते तो भी रोक नहीं थाट कर्ट्स उसमें एक रोहिग्या के जो है वो एक लड़की का गतल करके उसके मास्की बिर्यानी बनाके खाते हैं और ये घटना है रोहिग्याद इस तरह की एक्टिविटीज करते हैं एक हिंदू लड़की को कतल किया जाता है गोली मारे जाती है उसके बाद फिर उसके बिर्यानी के चावल में उसका गोई डाल कर पकाया जाता है तो ये हमने फिल्म में दिखाया है, तो उसमें थोड़ा सा उनी ने कट किया है, जहां पे हमने हुमन पर्ट को खाते दिखाया था, वो लड़की की हत्टेया और बाकी तरब दिखाया है, बाकी कुछ थोड़ा सा. और इसमें मेरे दो चारेक्टर्थ हैं, पॉजिटेव और नेगटिव, अथीग और प्रतीग और मेरा इसमें चारेक्टर है कि कैसे मैं एक सुहासनी को मिलता हूं पांगलादीश में और कैसे उसको अपनी पॉजिटिव साइट दिखा के, मोटिवेट करके अपना साथ वेस्ट बेंगॉल लेकर आता हूँ और कैसे उसका ब्रेनवाश करता हूँ, ताकि वो अपना अधर मदले और यह इस तरीके का कैरेक्टर है और इसमें थोड़ा लव ज्याद का भी पार्ट है और मेरा इसमें कैरेक्टर है कि मैं एक प्रिंटिंग प्रेस भी चला रहा हूँ तो इससे आपको पता चलता है कि वहां पर ये सब क्या से चीज़ी चल लूही है, कि मार्केट में हमारी धार में किताबों गलत तरीके से पेलाया जा रहा है, परिटो इस तरीके का रिख्टर है अब पूरी स्टोरी आप लोगों को यहीं बता देंगे तो फिर आप लोग देखेंगे क्या जो दिख रहा है वो सब हैं जो भी दिख रहा है जितने भी उसके पार्ट वारल हुए हैं तो जो दिख रहा है वो हमारी फिल्म के पार्ट से और वो सच्चाई है नीक मेरा समय अबसे है आपका एक विडियो बहुत अज़ा है वाफी बोल्ड भी है, और थी इसटूएट से अपी इचीजित है, हीता डिखिए पोर श्पुटिनस पाऊ, है कि रहने अच्छान के निए? प्रग्या शुक्ला जो है वो एक मीडिया परसन है आप लोग भी तरहें और एक बहुत ही बेबाब और बहुत ही स्ट्रॉंग लड़ी है जो सच्छाई लेकर आने में बिलीब करती है उसको नहीं फरक पड़ रहा है कि उसके तब क्या हो रहा है इस दीडिंग उसके साथ बहुत सरी छीजपन ब शुबां बंदी परन मेन आने के साथ लुक्रा़े जता है कि 말 कापड़ मरेंते रहे हुखा बहुत करती है सब शुक्षष pass ऑपर रहें कि मेरे उसके साथ कि एक जय Cindy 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 आज़े आदा एक लिंटा में निकल नहीं निकल आपारीगी मुझे ऐसा लग रहा है था कि यह सच में मेरे साथ हो गया है और मैं एक शॉक में चलीगी थी तो मैं इस चीज से बहुत ददर रिलेट कर पारी हूं अब कि जो भी अभी रिंगॉल में हो रहा है उसी लड़की के साथ हुआ है तो यह कितना सेनफुल है और मैं एक अक्टर हूं मैंने वो सीन को फिल्माया है तो मेरे लिए वो इसना सादा खारिबल सीन था तो जिन लड़कियों के साथ ज़ल में ही चीज़े हो रही है तो उनके लिए यह कितना जादा एक जर्दनाग चीन है और प्रग्या शुपला जो है बेसिकली वो इस कहानी की जो विक्सम है हमारी तो उसकी सचाई को सामने लेकर आती है और वो कैसे लेकर आती है यह आपको इस मूवी में देखने के बार पकाशने जो एक बांगादेशी दूब्रामिन की लड़की होती है और उसकी फैमिली को मार डालते है उसकी सिस्टर के साथ रेप होता है और उसी मौवल से भाख कर उनकी थोड़ी और महिलाओं के साथ वो बांगादेश से वेस्बिंगॉल आती है और जब वेस्बिंगॉल के सबसे इस साइड आती है तो वो समझती है कि यहां पर हिंडों की हालत अच्छी रहेगी पर जब उसे पता चलता है कि यहां पे भी हिंडों की हालत ऐसी ही है तो उसके साथ जो भी वो कूरे जो evp पूरी जोर्नी में उपके साथ बहुत इंजस्तिस होता है वह सोचते कि भारत। हिंदुस्तान में जब हिंदों की हालत अच्छी होनी चाहिए तो ऐसे कि वह यहां पे भी। महल क्यों है जो बांगलादेश में है तो वो इसी मुद्धे को लेकर वो अपनी आवाज उठाना चाहती है जो भी उसके साथ oppression जो भी उसके साथ injustice हुआ है वो पूरी दुन्या को बताना चाहती है human right council government of India सारी ministries को सब को बताना चाहती है कि वहां पे जो हिंदो की हालत है वही हिंदो की हालत बंगाल में है तो यह कहानी जब एक लड़की जब मैंने प्ले किया था तो मैंने भी काफी रिसर्च किया था मैंने ऐसा कुछ भी बिना सो समझे नहीं किया है बल्कि एक एक सेंटेंस एक एक डायलोग के पीछे मैंने डिरेक्टर को यही बोला था कि सर मैं यह नहीं बोलूँगी मैं यह नहीं करूँगी जब तक मेरे सामने कोई प्रूफ नहीं हो तो सर ने मुझे काफी वीडियो काफी चीजे दीती रीच करने के लिए और वेन थुरू इसा सच्छाय और ह काफी कत में हुआ है और अपकोर्स यह सीन इतना इंटेंस था जिसके लिए मुझे एक कारेक्टर में इंडल्ज होना बहुत जरूरी था तो मैं मेरे जोन में ही रहती थी तो आप थोर्टी पाइड बिकॉज मुझे एकदम ऑनिस्ती और सच्चाय से यह लड़की को दिखा इसलिए फिल्म एप आही है अब बेसिकली एक बात है बहुत बहुत ज़दा मैथ पूर्टे यह जो पीर है दर्द है एक कविता है बहुत प्यारी कि हो गई है पीर परबत सी पिगलनी चाहिए अब हमाले से कोई गंगा निकलनी चाहिए मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने म मुझे लगता है कि आपके माध्यम से पूरी दिनिया में जलनी चाहिए वो बात दुनिया तक आनी चाहिए साहब आप सनोज जी के पीछे क्यों पड़ रहे हैं देखे सनोज जी सनोज जी खुद अपनी मर्दी से गए थे अपना काम पूरा करके ही तो गए भूमे फिर जब आना होगा आ जाएंगे